आज अजीत टीवी नाड़ गल करने साधिने नाड़ा बशेश तोर ते पहुंचे ने पराची टहलान बहुत अच्छी अदाकारा जिना दी हुने थोड़ा जर पहला फिल्म अर्जुन आई सी ते अपना नाड़ उने फिल्मी सफर बारे गल कर देया ते अगों की प्रोजेक सबतों पहला अजीत टीवी बनोतानु जी आया ते हुन अपने इस फिल्मी करी बारे कोई थोड़ा जान कारे देगा सस्रेकाल सार रहन्यों और सस्रेकाल सर और थैंक यू अजीत टीवी के मुझे ऑपुचुनिटी दी कि मैं आप सब से बात कर सकूं और आप मेरा इसके बाद मेरा दूसरा प्रोजेक्ट है बाइलार्स जो कि 6th October को रिलीज हो रहा है जिसके डिरेक्टर है शितित चौधरी राइटर है जट्स क्रेवाल जिनोंने बहुत फेमिस फिल्में लिखी है बंबु कार्ट, रब्दा रेडियो, जट जेम्स बॉंड और साब आद निर्मल डिशी मैम और देव के लॉट तो यह सब हमारी पूरी कास्ट है और 6th October को फिल्म रिलीज हो रही है इससे पहले जो आपने अरजुन की थी कि उसमें जो अपने फर्स्ट मेरे खल आपकी फिल्म थी वो तो उससे अपने क्या कुछ सीखा और आगे क्या मतलब पंज पंजाबी इंडस्ट्री में आना हुआ मंदीप सर ने मुझे चांस तिया अरजिन मूवी में जो की जाधतर फिल्म हिरोईन की उपर बेस्ट थी तो उसमें मुझे हाला की फिल्म ने जाधा अच्छा बिजनस नहीं किया बट मेरी क्यारेक्टर की या मेरी अटिं की काफी पंजाबी फिल्मों में लड़कियों को हिरोईन को जो किरदार मिलता है वो जाधा उस हीरो के लेवल तक का नहीं मिलता कि वो अपने अपना टालेंट शो कर सके बट मुझे पहली ही फिल्म में हाला की पंजाबी मेरी लांगविज भी नहीं है फिर भी मुझे इतना प्रोजेक्ट का अच्छी टीम के साथ काम करने का अच्छी आक्टर्स के साथ काम करने का अच्छी स्क्रिप्ट पे काम करने का एंड इस दौरान में मुझे जस ग्रेवाल की फिल्म बाइलार्स करने का मौका मिला जो की बीनु धिलो की प्रोड़क्शन हाउस की पहली फिल तेज में रास्टन मंडल खेड़ना तुसी अपना एक चंगा नाम भी कमाया हान जी सर मैं कॉमन वेल्ड गेम्स 2010 में इंडिन नेट बॉल टीम की काप्टन थी मैंने नौ साल बास्केट बॉल भी खेला दिली की तरफ से और इंडिया की तरफ से इस इंडिस्ट्री में शायद भगवान चाहता था में इस इंडिस्ट्री में आऊं क्योंकि मेरा कोई प्लान नहीं था जैसे एक आम आदमी की तरह सिनिमा होता है कि वो थेटर में जाते हैं फिल्में देखते हैं बुरा बोलते हैं अच्छा बोलते हैं अच्छे गार गलैमर कुमु कश्मीर के बच्यों को हम लोग मोबिलाइज करके लाते थे और उनको जॉबस दिलवाते थे यहां पर मेट्रो पॉलितन सिटीज में जो की दिल्ली होगी चंदीगर्ड बैंगलोर éléments बंबेश ऐसी सिटीज में उनको जॉबस दिलवाते थे तो उस प्रोजेक्ट पे मै जिसका नाम है आर्जू, पाकिस्तानी कारेक्टर है, और बाती बहुत बड़ा शो था, चार पांच साल टोटल चला जिसमें पांच साल में से साथ महीने में उनके साथ थी, जैन्वरी 2016 से सप्टेंबर 2016 तक, तो उन्होंने मुझे बुलाया कहते कि आप आओ, मैंने का मुझे अक्टिंग नहीं आती और उर पता भी नहीं था, मैं किसी को जानती भी नहीं थी, बड़ एक लड़की का मेशज था, तो गिसी ने मुझे बोला कि बात करने में कोई हर्स नहीं है, तो मैंने बात करी, और उन्होंने जब मुझे बढ़ा का दिस्क्रिप्शन दिया, तो मैंने अपनी जॉब भी छोड़ी मैंने अपना अपना शेहर भी छोड़ा दिली से बॉंबे शिफ्ट हुई और एक ऐसा डिजिजिन लिया प्रोफेशन चेंज करने का जिसके बार मैंने नातो को भी सोचा था और मुझे पता भी नी था कि मैं डेट साल के अंदर-अंदर दो पंजाबी फिल्मे भी कर लूगी और एक नया शो भी स्टार्ट हो रहा है लंबे का ददा के ना तौन फाइदा हो रहा है जानक सां सर फाइदा ही हो रहा है क्योंकि वजह से ही मैं मुझे अपना पहला ब्रेक मिला इस इंडस्ट्री में और दोनों फिल्में जो मैंने करी जोनों में फिर्स्ट विल में रोशन सर्ट की हाइट जिस तरह दसाइट ओड़े शे फुट दे करी मेरे खायत ओड़ी हाइट पहाँ ही जिस एक इन जाना मत कर रही लगे नहीं मिलते है ते वही हो यहागा ते उदे भीच रोशन प्रिंस्टाज रहा है गा वह अना काद नह जादा चलता है सिरफ यह नहीं चलता कि और वो जमाने गई जिसमें एक मेंटालिटी होती थी कि हीरो हिरो इन से लंबा ही होना चाहिए आज कल कुछ भी ऐसा नहीं है बल्कि आप बॉलिवुड में देखेंगे तो अल्मोस सारी हिरो इन सारे खान से लंबी हैं सो मुझे न अपना उनिसो चराशी पंजाब उनिसो चराशी अंगरेज लाब पंजाब अर्दास बगारा एक चंगे बिशेते दार्थ सन लगदा कि तो अनुनों भी कुई अजय है बिशा में लेते तुसी फिल्म करना चाहो बाइलार्स बिल्कुल ऐसी ही फिल्म होगे जब अर्चन का मुकाबला होता है इसकी वज़े से फिल्म का नाम बाइलार्स रखा हुआ है बेसिकली एक बैग्राउंड दूँगी बाइलार्स क्यूं रखा है एक रुष्यान ट्रैक्टर जो पंजाब में बहुत फेमस था बाइलार्स के नाम से जिसको औरिजिनली बोला जा इसकी रिलीज हो चुका है पर्सो रिलीज हुआ है जो आप देखेंगे बहुत ही इंट्रिस्टिंग है जिसमें बीनु सर है और पीछे बैग्राउंड में हम लोग सब उनको चियर कर रहे है पूरी फैमिली सो बहुत ही एक्साइटिंग होने वाली है फिल्म और यह बहुत हटके है यह जो जितनी फेमस फिल्में है लव पंजाब, बंबू कार्ट, रब्दा रेडियो अंग्रेज इन सब फिल्मों को टकर देने वाली है बाइलार्स अजे है कोई पंजाबी जा डिरेक्टर और काम करनी तो अडिरीज होगे इच्छा पंकरजबत्रा के साथ काम कर करना चाहूंगी और और देखते हैं जितने उपरचुनिटीज मिलती है कोई अजय है ड्रीम जड़ा तुसी पूरा करना चाहूंदे भी मैं इस तरह नकरदार करा कोई दिमाग चाहे सर मेरे हिसाब से हर एक किरदार जो आप निभाते हो वो एक आक्टर के लिए बहुत चा अगर आपको अगर प्लते हैं तो आप उसमें बेस्ट अपना दो कि आपका चाहे लिए अपर उभर के लिए तो मुझे नहीं लगता कि ऐसा कोई स्पेसिक कारक्टर अगर आप मुझे पूछ तो मैं कारेक्टर रोल्स प्ले करना चाहूंगी जो कि बहुत चाहलेंगी है इ इसी इनसान की हो तो ऐसी अगर मुझे उपरचुनिटीज मिले तो मतब एक अक्टर के लिए उससे बड़ी बात और कुछ नहीं हो सकती जिस तरह के साउथ एशियन ओदेश्ट तुसी हो भी एजे कप्तार ने भी करना सुनों सपाग पराप्त हो है तो एक खड़ारी ले ज अपने स्पोर्ट्स बैग्राउंड की वजे से ही मैं यहां पर हूँ क्योंकि जितना मुझे कॉन्फिटेंस महां पर मिला एक टीम को साथ में लेकर चलना टीम वर्क स्किल्स हो गई और इंटरनाशनल लेवल पर अपने देश को रेप्रेजेंट करना मुझे लगता है मैं अगर फिल्म इंडस्ट्री में टॉप पर भी चली जाओं तो पर जो रिस्पेक्ट और जो एक वो तैना रॉंग्टे खड़ हो जाते हैं जब आप खुद का नैशनल नंथम दूसरे देश में जाकर अपनी टीम के साथ अपने देश का जंडा अपनी चाती पर और पीछे अपना नाम तो वह वाली फीलिंग मुझे लगता कभी और मिल सकती है मतलब मैंने ग्यारा साल साल स्पोर्ट्स खेला मैं दो साल से अक्टिंग में हूँ हाला की रेकरगनिशन जो है पैसा जो है फिनांशली वो फिल्मों में जादा है पर पर पुर्ट्स में जो रिस्पेक जाती है इनसान के लिए तो आइधिंक ये चीज है जो मुझे दूसरों से अलग करती है जब मेरे अंडर इंडिन टीम का पहला सिल्वर मेडल आया था तो हमें जादा मतलब स्कॉलर्शिप्स भी नहीं थी और जॉब ऑपरचुनिटीज भी नहीं थी यही रीजन था कि मैं मैंने छोड़कर और एक कॉर्पेट कंपनी को जोईन किया या मैंने अपनी पढ़ाई पर जादा ध्यान दिया पर अब पिछले तीन-चार साल में तो सिनारियो काफी बदला है जब से मैडल सारे है जब से गवर्मेंट की तरफ से काफी फसिलिटीज मिल रही हैं प्लेर को स्पोर्ट के उपर फिल्में बन रही हैं तो और ज्यादा अवैरनेस हो रही है स्पोर्ट को लेकर या जिन खिलाडियों ने हमारी देश के लिए काफी कुछ किया उनके बारे में पता लग रहे है तो वह अच्छी चीज है मुझे लगता है किसी भी अच्छे काम के लिए चोटे स्टेप से ही एक मुकाम तक पहुचते हैं तो वह लेना शुरू कर दिया है हमने और इंडास्टी में गलैमर और टेलेंट कितना कितना जरूरी है सर लंबी रेस के घोड़े के लिए तो दोनों बहुत जरूरी है क्योंकि गलैमर एक चोटी चीज है एक अगर अगर अगर आप अच्छे आक्टर हो अगर आप कनेक्ट करते हो अपने ओडियन से अपनी परफॉर्मेंस से अपने रोल से तो फिर आप लंबे टाइम तक टिके रहते हो आप एक अपने टालेंट से आप अपने एक ओडियन्स जोडते हो जो आपका लंबे टाइम तक साथ देती तो मुझे लगता है कि टालेंट भी बहुत जरूरी है और डेस्टीनी सर बहुत जरूरी है इस इंडस्टी में मैं तो फॉलाइव एक्जामपल हूँ डेस्टीनी का बट साथ के साथ डेड़ महीने में मेरी महनत भी बहुत रही है मतलब हर एक दिन एक चैलेंज की तरह आता ह है जो फेस करना पड़ता है बाकी जितनी इंडस्टी दिखती है उतना ही जो मेंटल प्रेशर आपको आता है रिगार्डिंग सेच्वेशन कितनी तरीके की आपको हैंडल करनी पड़ती है तो वह आपको ज्यादा स्ट्रॉंग बनाते है और वह आपको अपने मुकाम तक ल से और मुझे अभी भी नहीं लगता कि मैं एक अक्टर हूं मैं आम ते फेम दा क्रेज़ता होना भी चाहिए है हां होना भी चाहिए बट एक चीज़ बुरी लगते है कि जिब स्पोर्ट्स में इतना कुछ किया तब इतनी फैन फॉलोंग नहीं थी जितनी अभी एक साल में इंटर्टेन्मन इंडस्ट्री में रहकर हो गई है बट सेडन डन आइधिंक लोगों को बहुत क्रेज रहता है इस इंडस्ट्री का और होना भी चाहिए क्योंकि इसमें सब कुछ दिखता है आपको एंटर्टेनिंग लगता है आपको मतलब लोगों को जानना चाहते हैं कि सेलेब्रिटीज की लाइफ होती कैसी है, बट ऐसा कुछ नहीं है, सब नॉर्मल इंसान है, आपकी तरह नॉर्मल रुटीन होता है, सबका, बट बहुत चालेंजिंग है, मतलब इस इंडस्ट्री में सवाइफ करना ही बहुत मुश्किल है, तो बहुत हाड़ वर्क चाहिए, और बहुत पेशन्स चाहिए, और मेंटिली बहुत स्ट्रॉंग रहना पड़ता है, इंसान को, अपने नमे मुवी बारे ते अपने प्रोजेक्ट बारे गाल करें सन, अचिक वर फेर अजीज टीवी बलो, तानु जी आयाक देहा, थाइंक यू सो मच, थाइंक यू सो मच और बहुत बदिया लग गया, मैंनो तवाड़े नाल गाल करके,